पता है आज की वीडियो को टॉपिक या है घर बैठे वजन कैसे कम करें क्या खाएं हमारे चैनल की मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो क्या खाएं क्या ना खाएं तो आज की वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं ब्रेक फास्ट में हेल्दी एपल स्मूदी जिसके सेवन से आपके पेट की चरबी कम होगी और आपको अच्छा इंचलास मिलेगा तो तेजी से वजन घटाने के लिए चलते हैं वीडियो की और सबसे पहले एपल को छील कर उसका छिलका उतार कर उसको पीसिस में कट करके चौपर में डालेंगे इसके बाद आप दूद में भी एपल स्मूदी बना सकते हैं और ये दही में भी बना सकते हैं लेकिन एक बात याद रहे अगर आपको ऐसिडिटी जादा बनती है तो आप दही को एवाइट करें दूद में इसकी स्मूदी बनाएं एक कप दूद को मिक्स करेंगे फिर उसके बाद हम वाइट शूगर की जंगे अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग एक चमच शेहद को डालेंगे और उसके बाद इस डाइट को हेल्दी बनाने के लिए हम एक चमच क्रीम या ताजी मलाई भी लेंगे एक चमच फैट्स बॉड़ी के लिए बहुत ज़रूरी होता है फिर उसके बाद हम इसे बहुत ज़्यादा मिक्स नहीं करेंगे अब हमारी स्मूदी बिलकुल तयार है इंस्टेंट जिसे बनाने में बहुत ज़्यादा देर नहीं लगती आपका मौनिंग ब्रेकफस्ट चाहे आप वरकिंग है चाहे आप हाउस वाइफ है इसमें अब इसमें हम डालेंगे थोड़े से नड्स, पोश्यक तत्वोसे भरपूर, एपल स्मूदी जो आपके पेट को भरने के साथ साथ आपका बेट लॉस करेंगी आपका इंच लॉस करेंगी साथ ही साथ हेल्दी डाइट के साथ साथ आपकी खाने की आदितों में सुधार होगा यह हमारा morning breakfast बहुत सारी वीडियो में आपने देखा होगा कि 10 दिन में 10 किलो, 15 दिन में 10 किलो लिकिन ऐसा possible नहीं है शरीर का ये विज्ञान है ही नहीं कि हम 15 दिन में 10 किलो weight loss कर चुके तो सबसे पहले अपनी morning habit को change कीजिए फिर धीरे धीरे lunch के habits को और फिर late night खाने की आदतों में सुधार करें बहुत सारी महिलाएं पूछते हैं कि पूरे दिन के diet बता दीजिए या 7 day diet plan दे दीजिए ऐसा possible नहीं है क्योंकि मन के आदतों में सुधार करके ही आप अपने weight को loss कर सकते हैं तो सबसे पहले अपने morning diet को change कीजिए इसके बाद हम next video में हम lunch में क्या खाना चाहिए कैसे खाना चाहिए किस भाव से खाना चाहिए वो details से बताएंगे तो इसके लिए आप हमें comment section में जरूर बताएं दस दिन इस चीज की practice करने के बाद हम आपको lunch में बताएंगे किस प्रकार की चपाती और सबजी कैसी होनी चाहिए आप मेंसे बहुत सारी महिलाएं हैं जो चैनल को तो देखते हैं लेकिन जिन लोगों ने subscribe नहीं किया हुआ है तो इन वीडियो का फायदा सभी को मिले इसके लिए कोशिश कीजिए वीडियो को like कीजिए शेर कीजिए चैनल को subscribe कीजिए हम मेंसे बहुत सारी महिलाएं ऐसी हैं जो 50+, 60+, जो किसी न किसी बिमारी से ग्रसित हैं अगर आपको किसी बिमारी का proper समाधान नहीं मिल पा रहा तो आप Antasio की Zoom Online Classes के थ्रू हमसे जूड सकते हैं स्क्रीन पर दिये हुए नमबरों पर हमें contact करें हमने बहुत सारी बिमारीयों का इलाज जड़ से खतम किया है उन सबी बिमारीयों का फीड़ बैक जानने के लिए आप हमारे फेस्बुक पेस को एक बार जरूर देखें हेलो फ्रेंज, मैं सीमा अपना एक्सपेरियंस अंतसयोग जोइन करने के बाद आप से शेयर करना चाहती हूँ अंतसयोग जोइन करने के बाद आप मेरे चेहरे की कुशी से ही समझ सकते हैं कि मैं बहुत रिलाक्स, एनर्जेक्टिग, एन्ट एक्टिव फील करती हूँ आम अ वरकिंग वुमन, आम टीचर नीना स्कूल और पहले मेरी लेग्स में इतना पेन होता था बट उसके बावजूद भी मैं अपने वरक आउट के लिए टाइम निकालके जिम जाती थी और जिम्स मैंने दो-तीन साल रेगुलर जिम किया है बट उसमें भी मेरा स्टैमिना मतलब वहां पे बस जबरदस्ती ही होता था और उसके बाद में कितनी रातों को सो भी ने पाती थी क्योंकि मेरी लेग्स में बहुत पेन होता था क्योंकि मेरा हेवी शेडियूल होता था फुल डे और नेक्स डे सेव रूटीन होती थी तो I can't tell you कि मैंने बहुत पेन अपनी लेग्स में फील किया है और फिर भी I am pushing myself, I was pushing myself और मैं जाती थी exercise करने अपनी बॉडी के लिए बट मेरको इतना relaxed energetic feel ने कभी भी ने हुआ So it's a great experience और yoga करने के पाद सबसे best part इसमें meditation है जो mind को peaceful मतलब relaxed इतना करता है and one thing I will share with you इससे natural weight loss हो रहा है natural inch loss तो मेरा इतना जबरदस्त हो रहा है और weight loss भी हो रहा है और मैं कोई tension नी ले रही हूं बस ma'am के चोटे-चोटे tips को I am following that tips and thanks to Indu ma'am love you a lot thank you so much Antasio जो भी शरण योग की आया उसी की निरे मलगो हिखाया जिसने भी योग अपनाया तन मन को निरोग बनाया जय जय योग जै जै यो जै जै यो जै जै यो मन की चिंता हट जाए तुम शर्ण योग की आओ रिशियों ने इसे अपनाया जिसने कड़ कड़ महताया जो भी शर्ण योग की आया उसकी निरुट